Hello Friends, मेरा नाम है सिद्धार्थ और Sid Creative Ideas के इस video में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम एक बहुत ही अच्छा solar inverter बनाएंगे। तो देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार से दिखता है और मैंने काफ़ी उसको फिनिशिंग के साथ बनाया हुआ है। तो ये जो solar inverter है उसमें जो solar panel हम यूज करेंगे तो उसको हमें भेजा है loom solar कंपनी ने। तो इस solar panel को पहले हम अनबॉक्स करके देख लेते हैं कि ये कैसा है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पैकिंग के साथ है और मैंने इसका जो बॉक्स है अभी निकाल लिया है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो ये जो सोलर कंपनी है यहाँ पर इंडिया का नंबर वन यहाँ पर सेलर है। तो इससे आप बहुत ही अच्छे से खरीद सकते हैं और इसका जो क्वालिटी है मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग यहाँ पर पैनल है और ये है पॉलीक्रिस्टलाइन पैनल। तो ये टेन वाट का पैनल है। तो इसको आप ट्वेंटी वोल्ट मैक्सिमम ले सकते हैं और बारह वोल्ट का बैटरी को ये आराम से चार्ज कर सकता है। तो चलते हैं अब हमारे वीडियो की तरफ, उसके बाद मैं इसके ऊपर भी मैं बहुत कुछ टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक पीवीसी पाइप लिया हुआ है। तो ये 110 mm का है। तो ये पीवीसी पाइप यहाँ पर 18 सेंटीमीटर का मैंने लिया हुआ है। तो अभी हमें उसको थोड़ा सा हीट करना होगा। तो हीट गन से यहाँ पर हीट कर लेंगे उसको और जब ये मुलायम हो जाएगा तो यहाँ पर मैंने बैटन लिया हुआ है जो कि पाँच सेंटीमीटर का चौड़ाई है। तो अभी उसको हम इस तरह से लगाकर इसे खींच देंगे तो हमारा जो एक रेक्टेंगल टाइप का बॉक्स यहाँ पर बन जाएगा। तो देख सकते हैं ये अभी जो है ठंडा हो चुका है। चलते हैं उसके सर्किट की बनाने की तरफ। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है जीरो पीसीबी बोर्ड और यहाँ पर एक एम जे ई तीस पचपन ट्रांजिस्टर और कुछ रेजिस्टेंस हमें चाहिए। तो पहले हम वोल्टेज को जो है ये जो पैनल से जो वोल्टेज आता है उसको यहाँ पर हम थोड़ा सा कंट्रोल करेंगे। तो इसलिए मैं एक वोल्टेज रेगुलेटर बना रहा हूँ। तो ये जो ट्रांजिस्टर है मैंने उसको लगा लिया है पीसीबी बोर्ड के साथ और उसके साथ एक 220 ओम का रजिस्टर लगा लिया है और एक 10K का पोटेंशियोमीटर या फिर प्रीसेट आप लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने कनेक्शन सारा कर लिया है। उसका जितना भी सारा कनेक्शन है मैं सभी का जो डायग्राम है मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, कोई भी यहाँ पर दिक्कत की बात नहीं है। और यहाँ पर अगर मैं दिखाऊंगा तो आपको काफ़ी परेशानी होगी। और भी बहुत सारे यहाँ पर कंपोनेंट हैं जिसका कि नाम मैंने यहाँ पर लिख लिया है। तो अब हमें उसको पीसीबी के ऊपर जो है इस तरह से माउंट कर लेते हैं। माउंट करने के बाद उसको हम कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक P C five four eight transistor लिया हुआ है और उसके साथ यहाँ पर एक 220 ओम का रजिस्टर इस तरह से बोर्ड के साथ लगाया है। अब हमें उसका जो बेस पॉइंट है ट्रांजिस्टर का उसके साथ एक वन किलो ओम का रेजिस्टेंस यहाँ पर ऐसे लगा देंगे।
उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एलईडी लाइट भी लिया है और मेरे पास एक यहाँ पर वन एन चार हज़ार सात डायोड है, तो डायोड को भी यहाँ पर इस तरह से लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो मेन कंपोनेंट है उसका 5.6 वोल्ट का जीनर डायोड। तो ये जो बैटरी चार्जर का इंडिकेटर है, बेसिकली जो सर्किट है, तो यहाँ पर बैटरी का कितना यहाँ पर चार्ज बाकी है या फिर चार्ज होने वाला है, ये आपको यहाँ पर सूचित करेगा। तो इस प्रकार से आप उसको लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने उसका इंडिकेटर को थोड़ा सा बाहर करके लगाया हुआ है, जो ग्रीन और रेड कलर के एलईडी हैं। तो इतना तक यहाँ पर हो चुका है दोस्तों। तो यहाँ पर हमें मोबाइल चार्जिंग का भी फैसिलिटी देना है, तो यहाँ पर एक seven eight zero five I C का यूज करेंगे। तो सेवन एट जीरो फाइव का आईसी को मैंने लगाकर सारा जो कनेक्शन है यहाँ पर डायग्राम में दे दिया है, आप यहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो अभी देखते हैं दोस्तों उसका वायरिंग करेंगे। तो हमने जो बॉडी बनाया था वहाँ पर हमें अभी होल करना होगा। तो यहाँ पर हम S P S T switch का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम तीन आउटपुट बनाएंगे, तो तीन लाइट यहाँ पर हम जला सकते हैं। तो S P S T switch का जो यहाँ पर जो साइज है उसी के हिसाब से मार्क करके हमें कट्स लगाने हैं, जिससे कि जो स्विच है बहुत ही अच्छे से यहाँ पर अरेंजमेंट में लग जाए। तो यहाँ पर मैंने मार्क करके उनको काट लूँगा अभी। तो इन तीन पॉइंट्स में हमें कट लगाना है, तो कटर की मदद से हम अच्छे से उसको काट लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पर दो होल किए हुए हैं और स्विच जो है यहाँ पर लग चुके हैं। और पीछे के साइड और साइड में जो यहाँ पर पैनल है वो भी मैंने काट लिया है पीवीसी के सीट से। अब यहाँ पर तीन होल हम करेंगे, तो यहाँ पर से आउटपुट निकलेगा, जो हमारा लाइट यहाँ पर लगेगा वहाँ से आउटपुट निकलेगा। तो यहाँ पर मैं 12 एम एम का होल कर रहा हूँ। यहाँ पर हमें डीसी सॉकेट लगाएंगे, जो कि 12 वोल्ट का डीसी सॉकेट आता है। ये सभी कंपोनेंट आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर मिल जाएंगे। और यहाँ पर अगर आप Solar Panel को ख़रीदना चाहते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है, वहाँ से आप उस Solar Panel को ख़रीद सकते हैं। काफ़ी चीप प्राइस पर बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का Solar Panel है और यहाँ पर कंपनी ने उनको 25 साल का जो है वारंटी दिया हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने डीसी सॉकेट 3 लिया हुआ है और उनको अच्छे से हम ये जो यहाँ पर हमें सीट पे होल किया है उसके साथ इसको टाइट कर लेंगे।
तो अभी देख सकते हैं दोस्तों सर्किट हमारा कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पर जो मैंने बताया कि ये जो है इसका इनपुट है, यहाँ पर Solar Panel कनेक्ट होगा और इसका प्रीसेट को आपको Solar Panel के साथ कनेक्ट करके सेवन से एट वोल्ट पर यहाँ पर उसको फिक्स करना होगा। उसके बाद आप इसको सर्किट को यूज करना चालू कर सकते हैं। मतलब ये जो प्रीसेट है आपको यहाँ पर मल्टीमीटर से सेवन वोल्ट पर रखना होगा, ये बातें आप ध्यान में रख सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास एक यूएसबी सॉकेट है जिसको कि हम यहाँ से कनेक्ट करेंगे और मैंने यहाँ पर एक फ्यूज का भी इस्तेमाल किया है ताकि कोई भी शॉर्ट सर्किट हो तो हमारा सर्किट जो है बच जाए और कोई भी दिक्कत ना हो। तो यूएसबी सॉकेट को अभी हम सेवन एट जीरो फाइव के जो आउटपुट है, जैसे कि मैंने सर्किट डायग्राम में आपको दिखा है, उसी तरह से कनेक्ट कर लिया है। ये कोई भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। यहाँ पर थोड़ा सा आप फिजिकली देख लीजिए ताकि आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत ना आए। तो इस तरह से देख सकते हैं उसका सारा कुछ कनेक्शन है। अब हमें आउटपुट लगाना है, तो आउटपुट के साथ यहाँ पर मैंने दो रजिस्टर लगाया हुआ है पैरेलली। तो आप यहाँ पर टू ओम का फाइव वाट का रजिस्टर लगा सकते हैं या फिर वन वाट का भी चलेगा। तो इस तरह से लगाकर थोड़ा सा हमें एलईडी को हमारा जो आउटपुट में लगेगा उसको हम कंट्रोल करेंगे। मतलब इस तरह से देख सकते हैं तीनों पॉइंट में मैंने लगाया है और स्विच में भी वायर मैंने कनेक्ट कर लिया है। तो अभी देख सकते हैं स्विच का कनेक्शन। तो स्विच को जो एक एक पॉइंट को एक साथ लगाकर मैंने पॉजिटिव के साथ लगाया है और जो दूसरे पॉइंट हमें बचे हैं वो हमें ये जो सॉकेट के साथ जहाँ पर हमने रजिस्टर लगाए थे वहाँ पर कनेक्ट करना है और उसका जो नेगेटिव पॉइंट है एक साथ कनेक्ट करके नेगेटिव के साथ कनेक्ट कर लेना है। अब हमें जो उसका बैटरी का कनेक्शन करना है तो डायग्राम को आप फिर से देख लीजिए, अगर आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है तो वहाँ से देख कर ये बैटरी को कनेक्ट कर सकते हैं। तो बैटरी कनेक्ट हो चुका है, अभी आपको लाइट बनाना है। तो ये जो लाइट है आप देख रहे हैं ये नॉर्मल वाला नहीं है जो कि 220 वोल्ट पे चलता है। इसको मैंने पुराना एलईडी का जो हाउसिंग है वो लिया हुआ है और अंदर यहाँ पर सीओबी का जो कोब एलईडी आता है वो लगाया है। ये है फोर वोल्ट का एलईडी। तो इसको लगाएंगे तो सिर्फ इसको डायरेक्ट मतलब वायर के साथ कनेक्ट करके इस बॉडी के साथ फिट कर देंगे तो ये फोर वोल्ट का एलईडी बन गया है। अब हमें उसको डायरेक्ट डीसी लाइन के साथ चला सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा भी होगा और कम वोल्टेज पर भी ये काम करेगा। तो यहाँ पर मैंने एक डीसी जो जैक है वो लगा लिया है, लगा लिया है। तो इस तरह से तीन आप लाइट जला सकते हैं। तो मैंने दो यहाँ पर बनाए हुए हैं।
तो बैटरी जो है six volt four point five H का है, तो उसी हिसाब से इसका जो टाइमिंग है वो रहेगा। तो अभी Solar Panel के साथ कनेक्ट करेंगे तो Solar Panel का जो टर्मिनल बॉक्स है उसमें मैंने वायर को लगा लिया है। तो देख सकते हैं यहाँ पर वायर जो है जाकर ये जो जैक के साथ मैंने लगा लिया है, एक बारह वोल्ट का जो डीसी जैक है उसके साथ लगा लिया है। तो अभी हम उस बॉक्स को क्लोज कर देंगे। इस तरह से ये क्लोज हो चुका है। तो उसका जो आउटपुट वोल्टेज मैं अभी आपको मेजर करके दिखा देता हूँ कि कितना आउटपुट देता है। तो अभी तो ज़्यादा धूप नहीं है, फिर भी ये उसका जो आउटपुट वोल्टेज है आप देख सकते हैं यहाँ पर 19 वोल्ट दिखा रहा है। मतलब ये मैक्सिमम 20 पर जाता है, पर यहाँ पर 19 है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हाथ देने से देख सकते हैं 18 17 ऐसा फ्लक्चुएट कर रहा है। तो काफ़ी अच्छा ये काम कर रहा है दोस्तों। अभी हम उसको हमारा जो इन्वर्टर है उसके साथ लगाकर बैटरी को चार्ज करके मैं आपको दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं बैटरी के साथ कनेक्ट है और ग्रीन लाइट जो है ऑन है, मतलब बैटरी जो है चार्ज हो रहा है। जब बैटरी फुल्ली चार्ज हो जाएगा तो रेड एलईडी ग्लो करने लगेगा, तो आपको पता लग जाएगा कि बैटरी चार्ज हो चुका है। और यहाँ पर जो यूएसबी से आप मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हैं। और यहाँ पर लाइट को कनेक्ट करके तीन जो फोर वोल्ट के एलईडी हैं हमने बनाए हैं उनको यहाँ पर कनेक्ट करके आप रात में यूज कर सकते हैं। दिन भर ये चार्ज होता रहेगा और रात को ये आराम से आपको पढ़ाई करने में और कुछ काम करने में बहुत ही हेल्प करेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सोलर से ही चार्ज हो रहा है। आप इसी सर्किट को जो है बारह वोल्ट के लिए भी बना सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर सिक्स वोल्ट में बनाया है। तो अभी देख सकते हैं मैं अभी लाइट को जलाकर आपको दिखाता हूँ कि कितना ग्लो है। वैसे तो ये बाहर है धूप में तो ज़्यादा यहाँ पर दिखेगा नहीं, तो मैं यहाँ पर इंडोर में आपको दिखाता हूँ। तो अभी हम अंदर आ चुके हैं, अब उसको ऑन करके हम दिखाता हूँ। तो एक यहाँ पर दोनों लाइट जो है ऑन हो गया है। तो लाइट को मैं ऑफ कर लेता हूँ जो स्टूडियो के हैं। तो देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा तेज़ रोशनी है उसका और बहुत ही अच्छे से emergency light की तरह, emergency light से थोड़ा ज़्यादा यहाँ पर लाइट यहाँ पर मिलेगा आपको। तो इस प्रकार से कुछ काम करेगा। और Solar Panel को अगर आपको ख़रीदना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, वहाँ पर जाकर आप खरीद सकते हैं। आपको जितने वाट का चाहिए वहाँ पर आपको दिखेगा। और वैसे ये loom solar कंपनी की तरफ से ये जो है पैनल आया था, तो इसीलिए काफ़ी अच्छे से मैंने उसका जो है एक डिवाइस बनाकर यहाँ पर आपको दिखाया। तो इस video में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं इसी तरह के एक इंटरेस्टिंग video में। तब तक के लिए धन्यवाद।